जितना ragda उतना तगड़ा। जी हाँ defence aspirants, national defence academy में जब कैडेट्स को punishment मिलती है तो जो पास आउट कैडेट्स होते हैं और फिफ्थ टर्मर्स होते हैं वो यही कहते हैं, जितना ragda उतना तगड़ा। Defence aspirants, national defence academy जैसी प्रेस्टिजियस ट्राई सर्विसेज अकेडमी में कैडेट्स को punishment मिलती है। Punishment का उपदेश होता है कैडेट्स के अंदर डिसिप्लिन भरना। Punishments का उपदेश होता है कैडेट्स को फिटेस्ट ऑफ द फिट बनाना, कैडेट्स को हर सर्वाइवल के लिए, हर सिचुएशन के लिए तैयार करना, हर सिचुएशन में उनको सर्वाइवल के लिए तैयार करना। और इसलिए फर्स्ट टर्मर्स से लेके फाइनल टर्मर्स तक कैडेट्स को लगातार Punishments मिलती रहती है। आइए वीडियो में जानते हैं क्या-क्या Punishments मिलती हैं। वैसे तो national defence academy की Punishments के ही अपने मजे हैं और आज जो एलुमनाई हो चुके हुए हैं national defence academy में, उनको punishment जरूर याद होगी, लेकिन फिर भी ये Punishments आपको स्ट्रांग बनाती हैं। वीडियो बनाने का उपदेश ये है कि आप NDA से घबराइए नहीं, बल्कि national defence academy की Punishments का मजा उठाइए। तो चलिए समझते हैं कौन-कौन सी Punishments होती है national defence academy में। पुशअप्स, पुशअप्स तो भाई national defence academy के कैडेट्स, मुझे याद है Trishul defence academy के एलुमनाई जब हमसे मिलने आते हैं, कहते हैं सर हम लोग सौ सौ, दो दो सौ, तीन तीन सौ पुशअप्स तो यूं ही मार लेते हैं। तो pushups one of the most common punishments हैं जो कैडेट्स को मिलती ही मिलती हैं। उसके बाद फ्रंट रोल, बैक रोल। जी हाँ, फ्रंट रोल करना, बैक रोल करना भी अपने आप में बड़ी कॉमन punishment है जो national defence academy को कैडेट्स, national defence academy के कैडेट्स को मिलती है। हैंड स्टैंड, हाथ पे खड़े होना, एक अलग टाइप की punishment है। हेलीकॉप्टर स्पिन, हेलीकॉप्टर स्पिन में होता यूं है कि कैडेट्स को पानी पे लाया जाता है और फिर हेलीकॉप्टर की तरह नाचने को बोला जाता है। इससे विद इन दो मिनट उनकी वॉमिटिंग हो जाती है और जितना खाना खाया होता है वो सब निकल जाता है। इसके बाद लिफ्ट अप बाइक, जी साइकिल कंधे के ऊपर लेके दौड़ना। कभी-कभी आप देखते होंगे कैरी बडी, जब बडीज को लेके वो दौड़ते हैं उसे कैरी बडी बोलते हैं, वो भी एक कॉमन Punishments है। एंड्योरेंस ड्रिल, ड्रिल की बहुत सारी Punishments हैं। Drill order, endurance drill, mental drill, ये सारी ड्रिल्स की Punishments हैं। एस्पिरेंट्स, इस वीडियो में तो मैंने आठ नौ दस Punishments ही कवर की हैं, लेकिन Punishments की तादाद बहुत ज्यादा है और Punishments करते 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 कैडेट्स को फील आने लगती है, कैडेट्स को मजे आने लगते हैं, क्योंकि punishment एक बहाना मिलता है जब सारे स्क्वाड्रन वाले एक साथ मिलके कुछ एक्सरसाइज कर रहे होते हैं।
अपने आप में national defence academy में Punishments का गोल्डन रूल है, जितना ragda उतना तगड़ा। तो भैया punishment से मत डरो, पहले सोचो कि national defence academy में जाया कैसे जाए। अगर आपका सपना भी national defence academy है तो Trishul defence academy आओ और अपने सपने को साकार करो, क्योंकि पिछले 20 सालों से हम national defence academy को कैडेट्स देते आ रहे हैं, हमारी लेगेसी मेंटेन करते आ रहे हैं हम लोग। जी हाँ, साढ़े छह सौ से ज्यादा अधिकारी फौज को त्रिशूल दे चुका है through national defence academy. NDA 152nd में ऑल इंडिया रैंक चार, ऑल इंडिया 400 में से दो कैडेट्स Trishul defence academy से गए थे। अगर आप भी national defence academy में जाना चाहते हैं तो आज ही त्रिशूल आए और अपने सपने को पूरा करें। जय हिंद।
अब डिफेंस एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। Trishul defence academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप। तो आज ही ज्वाइन करें और स्टार्ट करें अपनी ऑनलाइन क्लासेस।